नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम चुनावी टक्कर में। haryana news आपके लिए लाया है एक खास कार्यक्रम। vidhansabha chunav बिल्कुल नजदीक हैं, कुछ ही समय बाकी बचा है। तमाम पार्टियां अपनी अपनी तैयारियों में जुटी हुई है। इधर भारतीय जनता पार्टी दावा कर रही है कि सभी सीटें हम जीत जाएंगे, इधर कांग्रेस अपने अपने दावे कर रही है। इसी बीच तमाम दल जो हैं वो तैयारियों में जुटे हुए हैं और आज खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं जनसेवक क्रांति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अंकित जी। अंकित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, नमस्कार।
अंकित जी, vidhansabha chunav बिल्कुल नजदीक है, कुछ ही समय बाकी बचा है। ऐसे में आप लगातार देख रहे होंगे कि haryana में जिस तरह से कई पार्टियां जो हैं वो एक्टिव नजर आ रही है। आपने haryana में खुद की पार्टी बनाई है, आप अपनी पार्टी को लेकर कितने एक्टिव हैं और haryana में आप अगर मैदान में उतर रहे हैं तो कितने ज्यादा एक्टिव नजर आएंगे?
सबसे पहले haryana news के सभी दर्शकों को नमस्कार। आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि haryana में तमाम राजनीतिक दल एक्टिव हैं, लेकिन जनसेवक क्रांति पार्टी की बात करें तो हमारी पार्टी का गठन तीन सितंबर दो हज़ार इक्कीस को हुआ और haryana में कुछ परिवार ने अपने चुंगल में haryana को दबोच के रखा हुआ है उन्नीस सौ छियासठ से। तो इतने सालों से जब haryana इनकी चुंगल में है, लेकिन आप देखेंगे पिछले कुछ सालों में सिर्फ भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस, इनेलो यही दल हैं जो haryana में काम कर रहे हैं। ज़रूरत थी एक ऐसे राजनीतिक दल की जो haryana को इनकी गिरफ्त से बाहर ला सके। haryana में आज अगर आप देखें पिछले कुछ सालों से जैसा haryana उन्नीस सौ छियासठ से बन करके था वैसा ही दो हज़ार चौबीस में है।
हम्म
तो जनसेवक क्रांति पार्टी गुरुग्राम से बनी है और haryana का विकास करना चाहती है और ज़रूर एक चुनावी प्रक्रियाओं से हम लोग गुजरेंगे।
बिल्कुल। देखिए अंकित जी, vidhansabha chunav बिल्कुल नज़दीक हैं और ऐसे में आप दावा कर रहे हैं कि गुरुग्राम विधानसभा क्षेत्र में जिस तरह से आप अपनी पार्टी आपने बनाई है, तो ऐसे में चुनावी मैदान में आप उतर चुके हैं। कितने साल से आप एक्टिव हैं?
देखिए, हम लोग दो हज़ार उन्नीस से सामाजिक रूप से हम सक्रिय हैं।
हम्म
जब से कोरोना जैसी महामारी हमारे देश में आई थी तब हर जन ने एक दूसरे की सेवा की थी और ऐसे में हमें महसूस हुआ कि जिनकी जिम्मेदारी थी, यानी कि हमारी सरकारों की, हमारे प्रशासन की, उनसे लोगों की उम्मीद थी, वो उम्मीद टूटी हुई नज़र आई।
हम्म
तो मैं बतौर एक सामाजिक कार्यकर्ता, एक सामान्य व्यक्ति, हमने समाज के लिए काम किया, लेकिन उस समय महसूस हुआ कि हमें इन राजनीतिक दलों की ज़रूरत थी, लेकिन ये दुबक करके अपने घरों में बैठे थे। तब से हम लोग दो हज़ार चौबीस आज आ गया है, हम समाज में कार्य कर रहे हैं।
हम्म
मैं आपको बताना चाहता हूं कि haryana में आज जितने भी राजनीतिक दल हैं, उनकी उन्होंने जो जो दावे किए थे वो ज्यों के त्यों रह गए हैं। आज haryana, ये दुर्भाग्य है, उन्नीस सौ छियासठ के बाद आज भी बेरोजगारी में नंबर वन है। आज भी haryana के किसान परेशान है, आज भी haryana के पहलवान परेशान है, आज भी haryana की हर महिला वर्ग परेशान है। कोई वर्ग इन सरकारों से खुश नहीं है।
हम्म
इसका सिर्फ और सिर्फ कारण ये है, जो भी सरकार आई वो कुछ परिवारवाद से निकले, कुछ वंशवाद से निकले और कुछ राष्ट्र धर्म के नाम पे अपना व्यापार करते आए, कुछ भ्रष्टाचार के नाम पे आए लेकिन उसी के राह पे खुद चल पड़े, लेकिन युवाओं को दरकिनार किया गया।
हम्म
आज बेरोजगारी होने के कारण haryana का युवा अपराध की तरफ बढ़ रहा है और haryana अपराध में भी नंबर वन है। तो मैं खुद गुरुग्राम से हूँ और जो हमारा शहर है गुरुग्राम, वो एक कमाऊ पूत है haryana का, जो haryana को पैंसठ परसेंट रेवेन्यू देता है चलाने के लिए।
हम्म
और मैं खुद गुरुग्राम मेरी जन्मभूमि है, गुरुग्राम कर्मभूमि है। इस शहर के अंदर इतनी समस्याएं हैं तो आप अंदाज लगा सकते हैं haryana के इक्कीस जिलों में कितनी समस्याएं होंगी।
हम्म
तो ये भी कारण था हमारा राजनीति में आने का, पार्टी बनाने का।
हम्म
जी
आपने जिक्र किया है कि गुरुग्राम में ही आपकी पैदाइश हुई है और गुरुग्राम में ही आप पैदा हुए हैं, तो आपने सब चीज़ों को नोटिस भी किया होगा।
जी जी
एक युवा जो है वो हमेशा यही चीज़ नोटिस करता है कि क्या क्या कमियां हैं और किन किन चीज़ों का विकास हुआ है और किन किन चीज़ों का विकास नहीं हुआ है।
जी जी जी
तो एक्टिव भी आप नज़र आ रहे हैं। आपने ये जिक्र किया है कि जनता के बीच भी आप लगातार जा रहे हैं, तो जनता आपको क्यों चुने?
जी
आप चुनाव लड़ने की इच्छुक हैं, आपने खुद की पार्टी बनाई है haryana में, आ, क्या सिर्फ इसीलिए कि जनता आपको चुने क्योंकि आप गुरुग्राम विधानसभा क्षेत्र में आप पैदा हुए हैं, या फिर इसलिए कि आपने गुरुग्राम विधानसभा क्षेत्र में कुछ कमियां देखी हैं?
जी जी जी। देखिए, haryana की जनता इस बार अपना मन बना चुकी है। haryana में बदलाव आना लाजमी है इस बार, और haryana के लोग अब समझदार भी हो गए हैं, जागरूक भी हो गए हैं। चूँकि मैं खुद गुड़गांव से हूँ, आपने समस्याओं की बात की, पहले मैं आपका थोड़ी सी नज़र गुड़गांव की समस्याओं पर डालना चाहूँगा।
बिल्कुल।
आज गुड़गांव दो भागों में बटा हुआ है, एक पुराना गुड़गांव, एक नया गुड़गांव। माँ शीतला की धरती कहा जाता है गुड़गांव को, गुरु द्रोण की धरती कहा जाता है गुड़गांव को। लेकिन आप देखिए, गुड़गांव को सिर्फ और सिर्फ बिल्डरों ने, उद्योगपतियों ने बनाया, लेकिन हमारा जो पुराना गुरुग्राम था वो जैसा था वैसा ही आज है। पिछले दस साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, इनके दो विधायक यहाँ पे हुए और हमारे जो लोकसभा संसदीय क्षेत्र के सांसद हैं राव इंद्रजीत सिंह जी, वो पिछले पाँच छः बार से सांसद हैं।
हम्म
लेकिन गुड़गांव की जो दशा है वो आज किसी से छुपी नहीं है। गुड़गांव में आज एक अच्छा सरकारी अस्पताल नहीं है, गुड़गांव में एक अच्छा बस स्टैंड नहीं है, गुड़गांव की गलियां टूटी हुई हैं, गुड़गांव में पीने का पानी नहीं आता, गुड़गांव में हर जगह कूड़ा करकट है। गुड़गांव की जनता आज तरस रही है, तड़प रही है और इन नेताओं के कानों पे कोई जू नहीं रेंगती, प्रशासन के अधिकारी पे कोई जू नहीं रेंगती और कहीं ना कहीं दोषारोपण का खेल चल रहा है।
हम्म
प्रशासन शासन पे दोष लगाता है, शासन प्रशासन पे दोष लगाता है, लेकिन इसमें पिस कौन रही है? गुरुग्राम की जनता। तो मैंने गुरुग्राम में समस्याओं को जिया है, समस्याओं को बारीकी से देखा है और मुझे लगता है कि जिस तरह युवा शक्ति को आज ये राजनीति तो करते हैं युवा शक्ति के नाम पे, लेकिन युवाओं को कोई भी दल स्पेस नहीं देता है।
बिल्कुल।
लेकिन मैंने कोशिश की कि युवाओं को आगे आना चाहिए, युवाओं को नशा मुक्त होकर के अपनी समाज के लिए कुछ करना होगा और राजनीति एक ऐसा माध्यम है जो हम सत्ता में आकर के सेवा कर सकते हैं और इन पूंजीपति नेताओं को, व्यापारियों को हम जड़ से उखाड़ कर फेंकने का काम करेंगे अगर गुरुग्राम की जनता ने, haryana की जनता ने जनसेवा क्रांति पार्टी को मौका दिया तो।
हम्म हम्म बिल्कुल। आ, तो अंकित जी, अगर जनता आपको चुनती है, आपने भी इससे पहले भी आपने जिक्र किया है कि तमाम तरह की जो समस्याएं हैं वो गुरुग्राम में आपने देखी हैं, क्योंकि आपने ये भी जिक्र किया है कि पाँच साल से, करीब पाँच साल से आप जनता के बीच में एक्टिव भी हैं।
जी जी जी
अगर जनता आपको चुनती है तो आप क्या विकास कार्य करवाएंगे गुरुग्राम में?
देखिए, हम लोग विकास कार्य जरूर करवाएंगे, हम तो अभी भी कार्य कर रहे हैं।
हम्म
मैं आपको एक और समस्या बताता हूं, जो haryana की जन कल्याणकारी नीतियां हैं, केंद्र सरकार की जो जन कल्याणकारी नीतियां हैं, वो लोगों तक पहुंच ही नहीं पा रही हैं और भाजपा संगठन सिर्फ और सिर्फ अपने कार्यक्रम करता है, कैसे टिकट वितरण करना है, कैसे जोड़ तोड़ करके आंकड़े लाने हैं, सिर्फ इस पे काम करते हैं, जनता के लिए कोई काम नहीं करते। आज गुरुग्राम की जनता के, इवन haryana की जनता के सारे डॉक्यूमेंट्स उलझे हुए हैं।
हम्म
एक इन्होंने फैमिली I D निकाला था जिसको पी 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 बोला था, वो परिवार पहचान पत्र नहीं था, वो परिवारों को परेशान करने वाला पत्र था। आज गुरुग्राम की जनता के फैमिली I D card नहीं है, गुरुग्राम की जनता के पास आयुष्मान कार्ड नहीं है जो इन्होंने haryana जन कल्याणकारी नीतियों के माध्यम से निकाला था, और वो आयुष्मान कार्ड कहीं पे भी नहीं चलता, किसी अस्पताल में नहीं चलता। तो पहली चीज़ हम लोग जो कर रहे हैं, जो इनके डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें सरकार ने इनको उलझाया हुआ है, उनको सुलझाने का काम हम करवा रहे हैं जितना हमसे यथासंभव हो पा रहा है।
हम्म
दूसरी बात, जो मूलभूत सुविधाएं हैं, आज नगर निगम के पास इतना पैसा है, तीन हजार करोड़ का बजट है, लेकिन लग का रहा है साढ़े चार सौ करोड़ रुपए का सफाई का बजट आता है गुरुग्राम का, लेकिन आज चार साल से गुरुग्राम के लोगों ने दिवाली कूड़े में मनाई है।
हम्म
ये बात करते हैं सनातनियों की, हिंदुओं की, बाहर सबसे पहले हिंदुओं को साफ सफाई चाहिए होती है, कूड़ा करकट ना हो। तो पूरे चार साल से गुड़गांव की जनता ने गंदगी देखी है। आप इनके कर्मचारी हड़ताल पे हैं, आशा वर्कर हड़ताल पे हैं, तो कहीं ना कहीं इनका अपने प्रशासन के अधिकारियों से, प्रशासन के कर्मचारियों से कोई तालमेल नहीं है। तो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से भाजपा सरकार फेल हो चुकी है और अब लोग चाहते हैं कि ऐसा विधायक हो, ऐसा सांसद हो जो उनके बीच का हो, स्थानीय हो, जो समस्याओं को जानता हो और जो समस्याओं का स्थायी समाधान निकाल सके।
हम्म हम्म
टेम्परेरी सॉल्यूशन नहीं चाहिए जनता को। आज भारतीय जनता पार्टी के नेता सिर्फ सिर्फ टेम्परेरी टेम्परेरी, तो पूरा का पूरा गुरुग्राम इस समय मैं कहूँगा कि उसकी दुर्दशा इतनी है कि आप आज चल नहीं सकते गुड़गांव के अंदर। तो ये सबने देखी है गुड़गांव की समस्या।
हम्म तो तमाम तरह की समस्याएं जो हैं वो आप जनता के बीच में जा रही हैं और तमाम तरह की समस्याओं को आप भांप भी रहे हैं अच्छे तरीके से।
जी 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 जी।
आपने खुद की पार्टी बनाई है haryana में, क्या कभी आपके मन में कभी विचार आया कि आपको कोई पार्टी ज्वाइन करनी चाहिए इससे पहले?
देखिए, पार्टी बनाई है, हम चाहते हैं राजनीति में शुद्धिकरण हो।
हम्म
राजनीति अशुद्ध हो चुकी है, राजनीतिक क्रांति की आवश्यकता थी इस देश के अंदर। तो ऐसे युवाओं को लाने की आवश्यकता थी जो अपने अपने क्षेत्र में आज उपलब्धियां प्राप्त कर रहे हैं। तो मुझे लगता है राजनीति में भी आकर के वो बहुत कुछ कर सकते हैं। तो हमें लगता है haryana के अंदर इस बार युवा शक्ति को आना चाहिए, अच्छे लोगों को आना चाहिए, सही सोच लो, वाले लोगों को आना चाहिए और वो आए, वो एम एल ए बने, एम पी बने और अपने haryana का विकास करें, haryana को नंबर वन बनाएं। किस चीज़ों में? रोजगार में बनाएं, महंगाई कम होनी चाहिए, नौकरियां आनी चाहिए, शिक्षा मिलनी चाहिए, अच्छे स्कूल होने चाहिए, अच्छे अस्पताल होने चाहिए। लेकिन हमारा यहाँ पे उल्टा है, हम बेरोजगारी में नंबर वन है, हम अपराध में नंबर वन है, यहाँ पे अस्पताल नहीं है, अच्छे स्कूल्स नहीं है, स्कूल्स हैं तो उसमें अध्यापक नहीं है, तरह तरह के घोटाले haryana में होते आए हैं।
हम्म
तो कहीं ना कहीं ऐसे नए दल की आवश्यकता थी और हम बतौर जनसेवक, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ कि बादल को छटना होगा, सूरज को उगना होगा और इस बार नेता को हटना होगा, सेवक को आना होगा, क्योंकि हम लोग सेवक हैं।
हम्म
तो सेवक आएगा तो वो जनता की सेवा करेगा, उनको लूटने का काम नहीं करेगा। जो आज भाजपा के लोगों ने, कांग्रेस के लोगों ने इतने दशकों से haryana की जनता को लूटा है, haryana की जनता को ठगा है।
हम्म
तो हम कोशिश कर रहे हैं, हमारा प्रयास है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर लड़वाएं लोगों को, अच्छे लोगों को लड़वाएं चुनाव और आकर के वो अपने haryana की सेवा करें। जी
अगर गुरुग्राम की जनता आपको नहीं चुनती है तो उसके बाद क्या आप जनता की सेवा करेंगे?
देखिए, मैं हमेशा से कहता आ रहा हूँ, जब से पार्टी बनी है हम लगातार ग्राउंड पे काम कर रहे हैं, लोगों के बीच में जा रहे हैं। हम वो नेता नहीं हैं जो चुनावजीवी होते हैं, हम तो सेवक हैं, हम काम करने आए हैं और हम हमें राजनीति नहीं आती क्योंकि हमें राजनीति का अनुभव नहीं है, हमें समस्याओं का अनुभव है।
हम्म
हम उन सामान्य परिवारों से आते हैं जब जल भराव होता है तो कैसे पानी घर के अंदर आता है, तो कैसे उन लोगों का सामान खराब होता है और कैसी दुर्दशा होती है। तो हमें हमने समस्याओं को जिया है। तो मुझे लगता है कि जनता अगर हमें मौका देगी तो हम गुरुग्राम की तकदीर और तस्वीर बदलने का काम करेंगे। गुरुग्राम में अच्छे अस्पताल बनाएंगे, क्योंकि ज़रूर गुरुग्राम की आबादी बड़ी है लेकिन रिसोर्सेज भी बड़े हैं, पैसा भी है, बजट भी है, लेकिन नीयत नहीं है।
हम्म
क्योंकि जनसेवकों की नीयत अच्छी है और जिसकी नीयत अच्छी होती है उसकी नीतियाँ काम करती हैं और जिसकी नीतियाँ काम करती है उसके कार्यों में गति होती है और कार्यों में गति होती है तो प्रगति होती है। तो जनसेवक आएंगे तो समाज में प्रगति होगी। और मैं आपके चैनल के माध्यम से आज haryana के लोगों को कह देना चाहता हूँ कि haryana में बदलाव ज़रूर आएगा, क्योंकि आप लोगों को, नेताओं को नहीं, पूंजीपतियों को नहीं, उद्योगपतियों को नहीं, अब एक सामान्य लोगों को, सेवकों को चुनना पड़ेगा जो आपके बीच आ गए हैं।
हम्म
और आप हमें आशीर्वाद देंगे तो हम ज़रूर कुछ करेंगे, नहीं भी देंगे तो आपका सुझाव मान करके हम जनता की सेवा करते रहेंगे, हम ग्राउंड पे फिर भी काम करते रहेंगे।
बिल्कुल, तो आप कर्म कर फल की इच्छा मत कर, उस नीति पर आप चल रहे हैं आ, जो लगातार हम देख रहे हैं, क्योंकि हाँ बिल्कुल।
जी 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 क्योंकि हरि की भूमि है, हम कृष्ण जी के भक्त हैं। जी
हम्म आ, तो कौन कौन से मुद्दे जो हैं आपको लग रहा है कि अगर आप विधायक बन जाते हैं गुरुग्राम में, अगर आप जनता के बीच में आप उतरे हैं तो कुछ विजन भी तो होगा आपका।
जी देखिए, हमारे पास पूरा ब्लूप्रिंट है।
हाँ।
अगर गुरुग्राम की जनता मुझे मौका देती है इस बार, तो मैं सबसे पहले गुरुग्राम में एक अच्छा अस्पताल लाने का काम करूंगा। मैं आज एक वाइट कागज पे उनको लिख करके दे देना चाहता हूं कि आपका कोई भी काम हो जो निजी ना हो लेकिन सामाजिक हो, चाहे वो आपकी मूलभूत सुविधा रूप के रूप में कोई भी काम हो, हम वो काम करा के दिखाएंगे। अच्छी सड़कें होंगी, अच्छे स्कूल्स होंगे, अच्छी कूड़ा सफाई होगी और नगर निगम में जो भ्रष्टाचारी अधिकारी बैठे हैं उनको सबक सिखाने का काम किया जाएगा।
हम्म।
और एक ऐसी सरकार हम लाने आने वाले समय में लाएंगे कि आप कह सकते हैं गर्व से कि हम एक आदर्श गुरुग्राम में रहेंगे। क्योंकि भाजपा के नेता सिर्फ ये कहते हैं कि हम सिंगापुर बनाएंगे, हम फिनलैंड बनाएंगे। मैं कहता हूं गुरुग्राम को गुरुग्राम रहने दो, गुरुग्राम को सिर्फ मूलभूत सुविधाएं चाहिए, तो वो हम ज़रूर लाएंगे।
तो सरकार के कामकाज को आप किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, भाजपा की सरकार पिछले दस साल से मैं कहूँगा निकम्मी सरकार है।
हम्म।
इनके नेता सिर्फ कार्यक्रम करते हैं। भाजपा का संगठन एक कंपनी की तरह काम करता है, एक कॉरपोरेट की तरह काम करता है। इनके बूथ लेवल तक वर्कर हैं, लेकिन इनके वर्कर, इनके संगठन के लोग कभी लोगों के बीच में नहीं जाते, लोगों की समस्याओं को नहीं सुनते, सिर्फ और सिर्फ अपने चहेतों को, अपने अपने लोगों को कार्य देते हैं।
हम्म।
आज हर जगह घोटाला करते हैं, हर जगह भ्रष्टाचार है, संतरी से लेकर मंत्री तक एक एक व्यक्ति पैसा खाता है इस haryana का। तो मैं इस भाजपा सरकार को कह देना चाहता हूं कि अब समय आ गया है, क्योंकि पहले एक परिवारवाद सरकार ने हमें लूटा, अब आपने राष्ट्र धर्म का व्यापार करते हुए हमें लूटा। इनको नज़ारे अभी नज़र आ जाएंगे और जनता जागरूक हो चुकी है, जनता इस बार बदलाव चाहती है। तो आपने बिल्कुल सही कहा कि हम तो देखिए, हम सच बोल रहे हैं, हम आरोप नहीं लगा रहे हैं।
हम्म।
सरकार ने नहीं काम किया, आप ग्राउंड पे जाइए, लोगों के बीच जाइए। मैं कह देना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से, राव इंद्रजीत साहब जो हमारे सांसद हैं वो आए, उनको पचहत्तर हजार वोटों से उन्होंने जीत हासिल करी है, उनको खुद ही पता लग गया इस बार क्या हुआ है उनके साथ।
हम्म।
तो गुड़गांव में आए, गुड़गांव की जनता इस बार त्रस्त है और नेता लोग मस्त हैं, मैं यही कहूँगा।
हम्म।
बाकी तो इनको शायद अहम है, अहंकार है, और अहंकार तो रावण का भी टूटा था, उनका अहंकार इस बार टूटेगा।
बिल्कुल कि गुरुग्राम से जो सांसद हैं, मौजूदा सांसद राव इंद्रजीत सिंह लगातार जीत हासिल करते हुए नजर आ रहे हैं, उसके बावजूद भी गुरुग्राम में विकास नहीं हो पाया है, क्या कारण मानते हैं आप?
देखिए, मैं सिर्फ वही कहूँगा कि एक ही समाज को अपनी बपौती बना करके लोग काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
आज गुड़गांव की जनता को अपनी जूती समझते हैं। पिछले छः बार से ही सांसद रहे हैं। आप गुड़गांव का हाल देखिए, आप दक्षिण haryana में, दक्षिण haryana का जो भी जिला आता है उसका हाल देख लीजिए। गुड़गांव को मिलेनियम सिटी कहते हैं, गुड़गांव एक कमर्शियल लैंड है, गुड़गांव एक इलेक्ट्रॉनिक सिटी है, बड़े बड़े ऑफिसेज हैं, लेकिन वहीं गुड़गांव में वो मिडिल क्लास फैमिली के लोग भी रहते हैं, गरीब लोग भी रहते हैं, पिछड़े लोग भी रहते हैं।
हम्म
उनका इन्होंने कुछ नहीं सोचा, सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार के हित का, अपने बच्चों का भविष्य बनाने में लगे हैं, लोगों के बच्चों का भविष्य नहीं बनाना चाहते। तो कहीं ना कहीं ये अपना हित देखते हैं, अपना परिवार देखते हैं। तो मैं फिर वही बात बोलूँगा, परिवारवाद, क्योंकि आप देखिए पाँच छः परिवारों ने ही तो haryana को चलाया है, बाकी कोई कौन व्यक्ति आया है।
हम्म
तो इतना होने के बाद पचहत्तर हज़ार वोटों की जीत कोई जीत नहीं होती है। इनको अंदाज आ गया है और उनतीस में इनको और ज़्यादा पता लग जाएगा जब सरकार बदलेगी। और अभी गुड़गांव में और haryana में विधानसभा के चुनावों को जो नतीजा आएगा वो इनकी आंखें खोलने का काम करेगा, इनको सबक सिखाने का काम करेगा।
तो आपको लग रहा है कि सरकार जो है वो परिवारवाद की राजनीति करती है?
जी जी
हम्म तो क्योंकि जिस तरह से आप लगातार बता भी रहे हैं कि अगर यहाँ के जो सांसद राव इंद्रजीत सिंह लगातार जीत हासिल कर भी रहे हैं तो किसी भी तरह का विकास नहीं करवा पाए हैं।
बिल्कुल नहीं हुआ जी।
हम्म तो देखिए अंकित जी, लगातार आप जनता के बीच में भी जा रहे हैं और आपने बताया कि करीब पाँच साल से आप एक्टिव भी हैं, तो जनता के बीच में आपकी भूमिका कैसी है?
जी जी जी।
आप जा रहे होंगे और खुद के नज़रिए से आपने देखा भी होगा, भूमिका क्या बनी हुई है, क्या पॉजिटिव है आपकी भूमिका?
देखिए मैम, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज लोगों की उम्मीद राजनीति से टूट चुकी है, इन नेताओं से टूट चुकी है।
हम्म
लोगों में आक्रोश है, लोगों में गुस्सा है। आज लोग अपनी इन समस्याओं से जूझ रहे हैं, उनका कोई स्थायी समाधान नहीं निकल पा रहा है। तो लोगों को लगता है कि शायद आप लोग भी आए हैं, आप लोग भी राजनीति करेंगे, आप लोग भी उन नेताओं की तरह करेंगे।
हम्म
लेकिन जनसेवक क्रांति पार्टी एक नई किरण लेके उनके पास आई है। हम उनको बता रहे हैं कि हम सामान्य लोग हैं, आप जैसे लोग हैं, आपकी जो समस्या है वो हमारी समस्या है, हम उनको झेल रहे हैं। तो लोग धीरे धीरे भरोसा कर रहे हैं, क्योंकि सच बताऊं तो इन नेताओं ने पिछले दस साल में, पिछले जितने दशक हुए हैं haryana को बने हुए, इनका बुरा हाल हो चुका है। तो लोग अब वोट भी नहीं डालना चाहते, ऐसी स्थिति है।
हम्म
आप गुड़गांव में अगर दो हिस्से हैं, नए गुड़गांव के लोग तो वोट डालना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। इनको लगता है कि हमारी पार्टियों का नाम हो गया है, कोई बयालीस साल पुरानी पार्टी है तो कोई एक सौ अड़तीस साल पुरानी पार्टी है, इनको लगता है पार्टी के नाम पे हम वोट ले जाएंगे। लेकिन नहीं, अब जनता जागरूक है, जनता रो रही है, लिटरली रो रही है जनता, क्योंकि बड़े बुजुर्गों को उनके पेंशन नहीं मिलते, नगर निगम में धक्के खाने पड़ते हैं, अस्पताल नहीं है। तो मुझे लगता है जनता इस बार चाहती है कि नया व्यक्ति आए और योग्य व्यक्ति आए, क्योंकि राजनीति इतनी बुरी नहीं है, सिर्फ बुरे लोगों के हाथ में है, अयोग्य लोगों के हाथ में है।
हम्म हम्म हम्म
तो योग्य लोग जब आगे आएंगे तो राजनीति में एक सफलता भी मिलेगी, राजनीति सही भी होगी।
हम्म, बिल्कुल। तो आप चाह रहे हैं कि जनता आपको इस बार मौका दे क्योंकि आप युवा हैं और युवा होने के नाते आपने देखा है कि क्या क्या विकास जो हैं वो होने चाहिए गुरुग्राम में।
जी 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 जी
अभी लोकसभा चुनाव हुए और उसका परिणाम आया, हर कोई जानता है कि किस प्रकार का परिणाम रहा है। भारतीय जनता पार्टी ने पांच सीटें हासिल की हैं लोकसभा परिणाम में और कांग्रेस ने भी पांच सीटें हासिल की हैं। इस परिणाम को आप किस प्रकार से देख रहे हैं और अब विधानसभा चुनाव है तो ऐसे में आपकी पार्टी कितनी तैयार है?
जी देखिए, लोकसभा का जो चुनाव का परिणाम आया वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए एक सबक था। जो उन्होंने दावे किए थे चार सौ पार के, वो उनको दो सौ चालीस पे लाके उन्होंने टिका दिया। और haryana के अंदर पांच सीटें आना, जो उन्नीस में दस सीटें थी, कहीं ना कहीं इनका अहम भी टूटा है और वहम भी टूटा है।
हम्म हम्म
और रही बात हमारी पार्टी की, देखिए हमारी पार्टी का गठन तीन सितंबर दो हज़ार इक्कीस को हुआ था। पिछले तीन सालों से हम अपना संगठन बनाने में लगे हैं, क्योंकि गुड़गांव एक कमर्शियल लैंड है, पॉलिटिकल लैंड नहीं है। यहाँ पे लोगों को राजनीति के प्रति जागरूक करना एक बहुत टफ टास्क होता है। हम उस पर काम कर रहे हैं और हम विधानसभा के चुनाव में लड़ेंगे। और आ, मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से बता देना चाहता हूँ कि हमें चुनाव आयोग से हमारा चुनाव चिन्ह भी आवंटित हो गया है और हमें पाँच परसेंट सीटों पर लड़ना अनिवार्य भी है।
हम्म
हम नब्बे सीटें haryana में हैं, तो मिनिमम पाँच सीटों पे हम ज़रूर लड़ेंगे और हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में हम ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर लड़ने का प्रयास करेंगे। और ये हमारा प्रयास है, क्योंकि हमें समझ हम समझते हैं कि ना तो हम किसी से ईर्ष्या करते हैं, ना हमारी कोई होड़ है, हमारी अपनी मंजिल है, हमारी अपनी दौड़ है। हम राजनीति में शुद्धिकरण करने निकले हैं और कहते हैं संघर्ष एकमात्र विकल्प होता है सफलता का, तो हम संघर्ष कर रहे हैं।
हम्म बिल्कुल। अंकित जी, आपकी जो पार्टी है जनसेवक क्रांति पार्टी, अगर कोई व्यक्ति या फिर कोई युवा आपकी पार्टी से जुड़ना चाहता है तो क्या प्रक्रिया है?
देखिए, जैसे हम कॉरपोरेट में जाते हैं जॉब लेने के लिए तो हम अपना बायोडाटा आवेदन देते हैं, तो जनता हमारी कॉरपोरेट है, मैनेजमेंट है, जनता एक कंपनी है, और जो एम एल ए एम पी होते हैं वो कहीं ना कहीं एक सेवक के रूप में, नौकर के रूप में जाते हैं, एम्प्लॉय के रूप में जाते हैं।
हम्म हम्म
तो अगर कोई युवा एम एल ए बनना चाहता है, haryana की सेवा करना चाहता है, haryana के मुद्दों पे बात करना चाहता है, haryana के मुद्दों पे स्थायी समाधान लाना चाहता है, haryana को रोजगार में नंबर वन बनाना चाहता है, haryana को अपराध मुक्त करना चाहता है, नशा मुक्त करना चाहता है, किसानों के प्रति काम करना चाहता है, पहलवानों के प्रति काम करना चाहता है, तो वो जनसेवक क्रांति पार्टी से जुड़े। राजनीति में शुद्धिकरण करने के लिए जनसेवक क्रांति पार्टी आपका दिल खोल के स्वागत करती है। हमारा सोशल मीडिया जनसेवक क्रांति पार्टी का पेज है, आप वहाँ पे आ सकते हैं। और मैं कोशिश करूंगा कि अपने नंबर जो हमारी पार्टी से जुड़ने के हैं सदस्यता के लिए, इस पे मैं मेंशन भी कर दूं, आप उस पर ज़रूर कॉल कीजिए और पार्टी से जुड़िए और haryana में युवाओं की सरकार बनाने में योगदान दीजिए।
हम्म हम्म
haryana को समस्याओं से मुक्त कराइए, haryana को परिवारवाद से मुक्त कराइए, haryana को वंशवाद से मुक्त कराइए। और जैसा haryana हम आदर्श haryana चाहते हैं, जहाँ पे किसानों की इज्जत हो, पहलवानों की इज्जत हो, हर एक का मान सम्मान हो, मातृशक्ति खुश रहे, युवा शक्ति खुश रहे, युवाओं को रोजगार प्राप्त हो, तो ऐसा अपना सुंदर सपनों का haryana हम बनाना चाहते हैं। लेकिन वो होगा तब जब haryana की जनता हमारा साथ देगी। आप आए, कंधे से कंधा मिला करके हम haryana को मजबूत करने का काम करेंगे।
अंकित जी, मेरा आखिरी सवाल ये है, क्योंकि आपने बताया कि जिस तरह से haryana में आपने खुद की पार्टी बनाई है, तो कई बड़ी बड़ी पार्टियां जो हैं वो आपके सामने भी हैं, और परिणाम जो आया और उसके बाद अब vidhan sabha chunav की बारी है, काफ़ी बड़ी चुनौती रहेगी आपके सामने, और आपकी जो भूमिका है जनता के बीच में वो आप भी जानते हैं किस प्रकार की है, पॉजिटिव है अगर आपकी भूमिका, तो आ, कई बड़ी पार्टियां हैं आपके सामने, तो कितनी बड़ी चुनौती आप मान रहे हैं vidhan sabha chunav में?
देखिए मैम, जिंदगी ही एक चुनौती है और ऐसा ही कुछ देश आज़ाद होने से पहले कहा गया था, जहाँ पे शहीद भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को कहा था कि तुम युवक क्या ही कर लोगे।
हम्म हम्म
आज देश को आज़ाद कराने में उनकी भूमिका बहुत रही है, उनका बलिदान बहुत रहा है। तो मुझे लगता है कि हम एक इनकलाब से निकले हुए लोग हैं, हम सामान्य परिवारों से निकले हुए लोग हैं, और जब युवा आता है तो बदलाव होता है, क्योंकि कहते हैं जिस ओर जवानी चलती है उस ओर जमाना चलता है।
हम्म
तो इस बार युवा आएगा और हमें बड़े पूंजीपतियों से, उद्योगपतियों से, बड़े नेताओं से डर नहीं लगता। हमारे पास हिम्मत है, साहस है, हौसला है। और मैं कह देना चाहता हूं इन लोगों से कि आज तुम्हारी हवा ज़रूर होगी, कल जनसेवकों का तूफान भी आएगा।
हम्म
तो हमें नहीं लगता।
बिल्कुल, तो आप तूफान लेकर आने वाले हैं vidhan sabha chunav की पूरी पूरी तैयारी आपने की है और एक्टिव भी काफ़ी नज़र आ रहे हैं।
जी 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 जी
चलिए, हम भी चाहते हैं कि जनता आपको मौका दे, आप भी जनता जो चाह रही है, जो उम्मीदें जनता आपसे कर रही है, वो आप सारे काम करवा सके, क्योंकि जनता अगर कई चीज़ों को लेकर, चाहे तमाम तरह की समस्याएं हैं, पानी, रोजगार, शिक्षा को लेकर त्रस्त नजर आ रही है जनता, तो हम चाहते हैं कि जनता आपको मौका दे।
जी जी जी।
जो आपने प्रण लिया है, एक संदेश अगर आप देना चाहते हैं जनता को तो।
देखिए, मैं अंकित अल्घ, जनसेवक क्रांति पार्टी का जनसेवक, haryana वासियों को एक संदेश देना चाहता हूं कि आप haryana समस्याओं से अगर मुक्त कराना चाहते हैं, haryana को अपराध मुक्त कराना चाहते हैं, नशा मुक्त कराना चाहते हैं, तो आप नेताओं को छोड़िए, आप इस बार सेवकों को मौका दीजिए, क्योंकि आपने बहुत बड़े बड़े राजनीतिक दल देखे हैं हमारे haryana के अंदर, परिवारवाद से युक्त हैं ये दल।
हम्म हम्म
तो अगर आप चाहते हैं कि आपका बेटा, आपका भाई भी राजनीति में आए और इस राजनीति के माध्यम से haryana की सेवा करे, तो जनसेवक क्रांति पार्टी जो पढ़े लिखे युवाओं की पार्टी है, जो चार्टर्ड अकाउंटेंट, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, उन लोगों की पार्टी है। और इस haryana में परिवर्तन आएगा, वो तब आएगा जब आपका हमें समर्थन मिलेगा। तो आप पार्टी से जुड़िए, हमसे जुड़िए और हमसे सवाल कीजिए। जैसा आप कहेंगे, जनसेवक क्रांति पार्टी haryana के लोगों के सुझावों से चलने वाली पार्टी है। जय हिंद, जय भारत।
हाँ, बिल्कुल अंकित जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपना बेशकीमती वक्त देने के लिए। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप vidhansabha chunav को लेकर जिस तरह से जनता के बीच में जा रहे हैं, हम चाहेंगे कि जनता आपको मौका दे और आप भी जनता जो चाह रही है, जो उम्मीदें कर रही है जनता, आप उस पर पूरा पूरा खरा उतरे।
जी जी, पूरी पूरी कोशिश। धन्यवाद, धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, अंकित अल्घ जी एक सामान्य परिवार से आते हैं, जो खुद की पार्टी इन्होंने बनाई है, जनसेवक क्रांति पार्टी, जिसके ये राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। और इस बार जनता क्या चाह रही है उस पर निर्भर करता है, क्योंकि जनता इस बार ये चाह रही है कि जो विधायक गुरुग्राम में आए वो तमाम तरह की जो विकास है वो करवा पाए, जो समस्याएं हैं जनता के बीच में, जो जनता देख रही है, उन तमाम तरह के जो कार्य हैं वो काम करवाए जाए विधानसभा क्षेत्र में, गुरुग्राम विधानसभा क्षेत्र में। तो फिलहाल इसी के साथ इस खास कार्यक्रम चुनावी टक्कर में इतना ही। फिर मिलेंगे एक बार। नमस्कार।